Hello everyone, once again welcome back to my channel Saba's Corner. मेरे आज के वीडियो में आपके लिए बेकिंग प्लस मेजरिंग आइटम्स लेकर आई हूँ, जो कि आपको कुछ आइटम्स ऐसे बताएंगे जो आपको लैब में काम आएंगे, science projects के लिए काम आएंगे, जैसे कि स्टूडेंट्स आजकल बहुत सर्च करते हैं क्योंकि स्कूल में को करिकुलर एक्टिविटीज़ इतनी बढ़ गई हैं एंड इवन बहुत से ज़्यादा science से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हैं जिसमें स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो वो ऑफलाइन में मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो आप इसे ऑनलाइन मंगा सकते हैं काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल प्राइसिंग में एंड अपने घर बैठे अपना science project जो भी हो अच्छे से रेडी कर सकते हैं। एंड बेकिंग आइटम्स के बारे में भी कहना चाहूँगी कि जिसे बेकिंग का शौक होता है वो बहुत से बेकिंग आइटम्स सर्च करते रहते हैं, ऑफलाइन में मिलना बहुत मुश्किल होता है। ये सारे आइटम्स भी ऑनलाइन में तो काफ़ी ऑप्शन है एंड रीजनेबल प्राइसिंग है, तो ज़रूर आप ये सारे प्रोडक्ट्स बाय करना। ब्रांड नेम है the John Bakers and the First Lab, ये दोनों एक ही सेलर के ब्रांड नेम्स है, यानी कि जो फर्स्ट लैब रहेगी उसमें आपको लैब आइटम्स मिलेंगे एंड the John baker जो रहेगा उसमें आपको बेकिंग आइटम्स मिलेंगे। तो चलिए अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक और बात बताते चलो, ये सारे आइटम्स मैंने सिर्फ और सिर्फ amazon से मंगाए हैं, तो आपको कुछ भी आइटम अच्छा लगा और आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे वीडियो पे कमेंट करके मुझे बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। और चलिए अभी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं एंड तुरंत वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे बेकिंग आइटम्स के। अगर देखेंगे तो ये आपको एक स्टेनलेस स्टील का टिन मिलता है जो कि बेकिंग में ज़्यादा काफ़ी काम आता है। अगर आप केक बेक कर रहे हैं या फिर आप एक पाई बना रहे हैं, चॉकलेट पाई, या फिर अगर आप चाहते हैं कि आपको डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के केक्स बेक करने का शौक हो तो आप ये टिन ले सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल प्राइसिंग में ये टिन मिलता है। इसके साथ इसका होल्डर भी आपको अटैच्ड आ रहा है। ये था हमारा प्रोडक्ट नंबर वन। अभी चलते हैं प्रोडक्ट नंबर टू की तरफ, जो कि हमने बेकिंग से रिलेटेड एक ये स्क्रू मंगाया है। ये स्क्रू आप सोच रहे होंगे कि क्या काम आएगा। स्क्रू तो ये नहीं पता होगा कि जो बेकिंग में इंटरेस्टेड रखते हैं ना उनको ही ये काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगा, क्योंकि इसके ऊपर आप आइसिंग कर सकते हो, फ्लावर्स वगैरह बना सकते हो, जो कि केक्स पर डेकोरेशन के लिए काम में आता है। इस पर आप रोजेस वगैरह आइसिंग के लिए वगैरह इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये उसी के लिए डिज़ाइन किया गया है। ये भी एक मस्ट have product है। अगर आप एक बेकिंग कर रहे हैं या फिर बेकिंग सीख रहे हैं तो आप ऐसे आइटम्स लेकर रख सकते हैं जो कि आपको हेल्पफुल रहते हैं। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ, जो कि एक मैंने ब्यूटीफुल सा हैवी ब्रास का हमने एक केक स्टैंड मंगाया था, जो कि गोल्डन एंड सिल्वर में प्रिंटेड है एंड इसका जो सर्कुलेशन वाला प्रोडक्ट है जो कि सर्कल होता है, इजीली आप इस पर केक पर आइसिंग कर सकते हैं एंड केक आप इस पर सर्व भी कर सकते हैं अपने घर पे। एंड काफ़ी ज़्यादा इसका टेक्सचर मुझे अच्छा लगा, शाइनी सा लुक आ रहा है वो, जैसे कि मार्केट में प्लास्टिक में भी अवेलेबल है, कुछ लोग क्या है प्लास्टिक वाले प्रीफर नहीं करते हैं, तो उनके लिए मैं कहना चाहूँगी कि आप ये वाला मंगा सकते हैं जो कि थोड़ा हैवी ड्यूटी प्रीमियम क्वालिटी में आपको मिल जाएगा। अभी चलते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ, जो कि मैंने फिल्टर पेपर्स मंगाए हैं। आप देख सकते हैं, अगर आपको इसकी भी ज़रूरत हो तो आप ये फ़िल्टर पेपर्स का पैक मंगाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी आपको ऑनलाइन मिलेंगे। देखिए इतनी छोटी छोटी चीज़ें आपके लिए हम लेकर आते हैं, क्यों लेकर आते हैं कि आपको आसानी हो और आपका टाइम वेस्ट ना हो और आप अच्छे से ऑर्डर कर पाएँ। ये था हमारा कुछ आपको ऐसे आइटम्स बताए थे जो आपको बेकिंग में काम आएंगे। अभी हम चलते हैं, ये मैंने एक नाइफ्स का कॉम्बो मंगाया था जो कि आपको किचन में आपके काम आएगा, जो कि काफ़ी शार्प स्टेनलेस स्टील के टू नाइफ्स का कॉम्बो आता है। अगर आप देखेंगे तो ये वाले नाइफ्स आप एज अ किचन में फॉर कटिंग चॉपिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं with a very light weight and grip भी काफ़ी आपको इसके साथ अच्छा मिल जाएगा। अभी मैं आपको बात बताना चाहूँगी हमने और क्या प्रोडक्ट्स मंगाए हैं। हमने टू ये ग्लास के बोरोसी जो बोरोसिलिकेट के बॉटल्स होते हैं, जिसका ग्लास बोरोसिलिकेट का होता है, उससे ये बनाए गए हैं, यानी कि इसका टू फिफ्टी एम एल इसका मेजरमेंट है एंड ये बोरोसिलिकेट ग्लास है थ्री पॉइंट थ्री का। एंड इस पर अगर आप देखेंगे तो मेजरमेंट्स लिखे हुए हैं फाइव, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी। आप मेजरिंग के लिए इसे इस्तेमाल कर सकते हैं एंड इवन इसके साथ सील्ड कैप भी आपको आ रहा है। ये आपको एक जगह आएगा जिसमें अगर आप देखेंगे तो मेजरमेंट्स के लिए अगर आप कुछ मेजर करके इस्तेमाल कर रहे हैं, ये मेरी नज़र में आपको लैब में भी काम में आएगा and even for baking as well. अगर आप मेजरमेंट करके कुछ डाल रहे हैं बेकिंग के लिए, बेक करने के लिए, तो भी काम आएगा। एंड लैब में भी हमें बहुत सी चीज़ें मेजर करके ही हमें एक्सपेरिमेंट्स करना होता है, तो उसमें भी ये काम आएगा। ये भी आपको मेजरमेंट्स का एक जगह आएगा। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ चलूँ जो कि आपको लैब में काम आएगा। आपने जैसे कि आप एक्सपेरिमेंट्स करते हैं या फिर आप science projects में इंटरेस्टेड हो, बहुत से बच्चे होते हैं जिससे को करिकुलर एक्टिविटीज़ पसंद होती है, जैसे कि प्रोजेक्ट्स बनाना, science में डीप में जाकर वो सर्च करते हैं, एक्सपेरिमेंट्स करना, इनोवेशंस करना, तो ये सब चीज़ें उनको स्टार्टिंग एज में काम आती है। science आइटम्स यानी कि लैब रिलेटेड आइटम्स भी amazon पर आ गए हैं, तो आप डरिएगा नहीं और इसे मंगाइए। ये भी एक आपको मैग्नेट आएगी यू शेप की, जिसमें आपको एस पोल एन पोल जो होता है ना, सॉर्थ नॉर्थ, जो भी बच्चे पढ़ते हैं उनको इसकी नॉलेज होगी, तो वो लोग ये भी मंगा सकते हैं for project making and project managing. तो ये एक प्रोडक्ट था। अब एक लास्ट प्रोडक्ट के बारे में बात करना चाहूँगी जो कि एक स्क्रू गेज है, जैसे कि आपने माइक्रोमीटर भी इसे कहा जाता है, स्क्रू गेज भी कहा जाता है। ये तो आपको पता ही होगा, जो लोग स्टडी कर रहे हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, हमें ये बताया गया था जब हम स्कूल में थे, जब मैं शायद नाइन्थ या टेंथ में थी, I didn't remember exactly, तब आपको इसकी मदद से मेजर करके आपको एक्सपेरिमेंट्स करना होता है। इस पर लार्ज स्केल होती है, M N R, L N R, ऐसा समथिंग कुछ स्केल्स होते हैं जिसकी मदद से ये ईजीली आप इसे ऑपरेट कर पाते हैं। अभी आप अगर देखेंगे तो ये भी आइटम जो है ना हमें स्कूल में ही मिलता था, यानी कि हम घर पर इसे यूज़ ही नहीं करते थे। बट आज का जो एक अपडेटेड वर्जन हो चुका है, स्टूडेंट्स हर चीज़ ऑफलाइन भी ट्राई कर रहे हैं, घर पर भी आकर, तो उनके लिए हम ये प्रोडक्ट्स लेकर आए हैं। तो ये आप माइक्रोमीटर भी ले सकते हैं for making your life easier and आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा इससे सीखें। एंड ये एक ऐसी चीज़ है जिससे आपको दोनों items, baking is also a very big forte and जो लोग science में इंटरेस्ट रखते हैं उनका भी मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग फ्यूचर लगता है, क्योंकि ऐसे चीज़ें बहुत इनोवेशन से बनाई जाती हैं। तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा मेरा तो इनको आप बाय करिएगा। ब्रांड नेम फिर से बता दूँ, it is the John Baker and the First Lab. सभी प्रोडक्ट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ऐसा मत सोचिएगा कि शायद इनके पास इतने ही प्रोडक्ट्स होंगे, नो, इनके पास और भी प्रोडक्ट्स हैं। हम सिर्फ सेलेक्टेड प्रोडक्ट्स लेकर आए हैं आपके लिए। आप अगर लिंक एक बार विजिट करेंगे तो आपको सारा कलेक्शन मिल जाएगा। तो मैं मिलूंगी आपसे अपने भी अगले वीडियो में। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मुझे बहुत सारे कमेंट्स करके बताना कि वीडियो कैसा लगा। Thank you guys for helping me growing so much and मैं मिलूंगी आपसे अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।